वो लोग जो अपने आपको professional data analyst बोलते हैं लेकिन उन्हें plots बनाने की science काही नहीं पता so believe me आप लोगों को यह हक नहीं पहुँचता कि आप अपने आपको professional data scientist बोले या data analyst बोले इस lecture के अंदर मैं आपको एक plot बना के दिखाऊंगा जिसके अंदर कुछ हम neaties and gritties को discuss करेंगे जो plotting के लिए बहुत जरूरी है हम एक example plot लेंगे जिसको stacked bar plot बोला जाता है या stacked column chart बोला जाता है इसके उपर हम काम करने वाले हैं using a big data और देखते हैं कि यह किस तरीके से हमारे पास काम करेगा using power bi और let's jump into the screen यहां पर आप देख सकते हैं कि पिछले lecture के अंदर हमने यह वाला plot बनाया था इसको हम यहां पर for example इसको मैं 01 underscore bar chart कहके save कर लेता हूँ और अब हम दूसरा plot बनाएंगे यहां पर इसको मैं बोल देता हूँ stacked 02 stacked bar chart ताकि हमारे पास सारी चीज़ें save रहे हैं और ctrl as दबा के मैं से save भी कर लेता हूँ आपने अगर पिछला lecture save नहीं किया तो save as में जाके अपना project उसे एक जगा पर save करते जाएं यह मेरे पास save हो जुक है and now what I am going to do I am going to fetch another data मैं यहां पर text or file से data लेता हूँ और अपने documents के अंदर जाता हूँ Power BI के अंदर जाने के बाद यह data sets मेरे पास मुझूद है यहां से मैं diamond का data set लेता हूँ which is a big data set अच्छा खासा बड़ा data set है और इस data set को मैं यहां पर load करता हूँ and you can see के हमारे पास यह rows हैं columns हैं वो कुछ इस तरीके से load हो जाएंगे जैसे मैंने इस पर load का button दबाया है you see के हम अपने data को connect कर रहे हैं और इस data के अंदर 53,490 के क्रीब rows हैं which is a kind of I would say big data not really big data but big data so जैसे मैं data पर click करता हूँ you will see के हमारे पास diamond का data भी और tips का data भी जो हमने पहले tips का data load किया था वो भी यहां पर मुझूद है diamond का भी मैं जैसे यहां पर जाता हूँ and you will see के मैं diamond के data पर click करता हूँ and here जैसे मैं इसको नीचे scroll down करता हूँ तो मेरे पास 53,940 rows यहां पर आ रही है अगर मैं इसको zoom in करूँ you will see के जैसे मैं इसको drag करता हूँ 53,940 rows है मेरे पास and इस data set के जो columns है you can see those columns here column 1, caret, cut, color, clarity, depth, table, price, x, y, z ठीक है तो यह हमारे पास कुछ columns है अब हमने करना क्या है stack bar chart बनाना है लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे यहां से इस build के pane को वापिस ले आएंगे stacked column chart के उपर मैं click करूँगा और बड़ा करने के बाद इसको यहां पर ले आता हूँ format की हमें जरूरत नहीं है filter की इस वकत के लिए so हम filters को वापिस ले जाते है data को यहां पर ले आते है and now what I can do I can click on x-axis यहां पर add data पर click करूँगा diamond के column में जो भी हमारे पास हम x-axis पर रखना चाते है वो हम ले आएंगे say for example मैं यहां पर x-axis के अंदर कोई ऐसा column रखना चाता हूँ which shows me something मैंने cut का column यहां पर रख लिया और cut हमें क्या show करवाता है अगर मैं view data पर जाऊँ तो cut shows us the cut of column यानि के यहां पर click करूँगा fair, good, ideal, premium and very good quality of diamond here तो यह मेरे पास diamond quality है ठीक है और यहां पर इसकी depth जो है table, price and so on and so forth बाकी चीज़े है तो मैं क्या करता हूँ cut को मैंने रख लिया x-axis पर y पर मैं ले के आता हूँ diamond की price को तो मैं यहां पर y पर diamond की price ले आता हूँ and you can see कि diamond की price का sum हमारे पास इस तरीके से आ गया और यह हमारे पास एक plot बन चुक है जहां पर भी हम जाते हैं तो हमारे पास interactive ability भी है कि हम जैसे hover करते हैं हमारे पास यह चीज़ें भी आ रही है so बजाए इसके कि मैं sum of price को रखू मैं यहां पर इसकी average price ले के आता हूँ so हमारे पास average price of buy cut ठीक है तो यह of diamond buy cut तो cut जो premium, fair, very good quality, good quality and ideal quality के यहां पर हमारे पास मुझूद है इसकी base पर हम इसको देख लेते हैं मैं इसको थोड़ा से बड़ा भी कर लेता हूँ ताके हमारे पास यह कुछ इस तरीके से नजर आए और अगर मैं इस plot को यहां पर ले आँ इसको थोड़ा से zoom in करूँ ताके आपको दिखा सुकों के क्या चल रहा है यहां पर so it will look like this अब हमारे पास legend में एक और चीज़ हम डाल सकते हैं मैं यहां पर ले आता हूँ इसका से for example color so now you can see के हमारे पास एक stack bar chart आया है जिसके अंदल color of each diamond हमारे पास मुझूद है और इस color पर अगर मैं double click करूँगा तो मेरे पास यह format के अंदर पूरा पर legends आ जाएंगे तो legends हमने on रखे हैं मैं इसको top right पे ले जाता हूँ ताके हमारे पास legends कुछ इस तरीके से नज़र हैं या top right stacked ऐसे कर लेते हैं so यह हमारे पास right side पे आ गया colors यह हैं मैं इन horizontal lines को दुबारा से double click करने के बाद it should show me somewhere format के अंदर horizontal lines मैंने remove कर दी है okay control z करके आप वापिस भी ले कर आ सकते हैं but I don't want those horizontal lines so यहां से इने मैं remove कर देता हूँ तो यह जनाब आला मेरे पास एक plot बन गया अब इसके अंदर एक problem यह है कि मुझे नहीं समझ आ रही कि जैसे मैं किसी color पे जाता हूँ तो मेरे पास यह चीजें तो आ रही है descending order के अंदर भी है सब कुछ finally ठीक है average price of each thing लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके उपर zoom, slider, ribbon, data labels and total labels भी है for example मैं data labels यहां पे लगाता हूँ तो यह data labels आ गए now I can understand कि each color का each premium cut के अंदर क्या price है on an average तो यह मेरे पास इस तरीके से हर किसी का label आ गया और average price भी मेरे पास आ गई कि average price किसकी कितनी है and then if I put the total label you will see कि on the top you will have the total label ठीक है इसके बाद अगर मैं ribbon add करना चाहूँगा you will see कि अब हमारा जो proper chart है वो एक professional chart नजर आ रहा है look यह ribbons add होगे ribbons का मतलब यह है कि उतार चड़ा हो जब भी आपके पास आ रहा है किसी एक plot के say दूसरे plot के अंदर तो यह आपके पास इस तरीके से आएगा and this is showing you a kind of 3D plot look here कि आपको पता चाहरा है कि कहां पे increase कर रही है price कहां पे decrease कर रही है and you can play alongside और आपको अंताज़ा हो जाएगा कि कितना portion किस चीज़ का है ठीक है मिसाल के तोर पे 4.3 के price जो है premium cut diamond की है for this color F color लेकिन अगर आप चेक करें तो अगले की 3.8 है लेकिन वो बढ़ रही है इसका मतलब यह है कि अगले पूरे टोटल के अंदर 3.8 जो है वो ratio ज्यादा है as compared to premium quality ठीक है और आप यहाँ पे zoom slider भी add कर सकते हैं so you have a lot of options to actually play with the chart अब more options पे click करेंगे more options पे click करने के बाद you can see a lot of format options here as well ठीक है so आप यहाँ की बजाए यह format option के अंदर भी जाके अपनी मर्जी से जो करना चाहें वो कर सकते हैं colors भी change कर सकते हैं and you can do whatever you want to do and now this stacked bar chart looks very professional as compared to the other charts obviously आपको title change करना पड़ेगा इसमें title लगाने पड़ेंगे and then you can actually work on this for example मैं यहाँ पे title पे click करता हूँ और यहाँ पे इसको थोड़ा से zoom out कर लेते हैं and then size and style के बजाए मैं title में जाता हूँ title में जाने के बाद यहाँ पे यह title आ गया and I can put different font size color as well मुझे थोड़ा सा ज्यादा पसंद है blue color में title डालना और subtitle नहीं ज़रूरी divider ज़रूरी है मैं यहाँ पे divider डाल देता हूँ ताके difference feel हो legends के अंदर अगर हम जाएं यह legends होते हैं बगाएदा legends भी नहीं बोला जाता है legends भी और इनको भी बोल्ड कर देते हैं नहीं बोल्ड रहने देते हैं and then we have grid lines if you want to add something like this जो मैंने remove की थी I will keep them removed और यह columns आ गये हैं all series colors को हमने नहीं change करना नहीं हमने border लगाने हैं because it looks good and then plot area background we don't need any background reference line we don't need so यह आपके पास एक proper way make plot आ चुक है which will help you to show your audience या आपके stakeholders कि यह देखें जी यह वाला plot है इतनी diamond की price है and it should look like this और upon that यह एक आपको ऐसी भी क्या उसे बोलते हैं एक different किसम की look भी दे रहा है अब आप क्या कर सकते हैं आप इसको थोड़ा सा ड्रैक करके left side पे ले जाए अब मैं क्या करता हूँ इसको copy करके यहाँ पे paste करने की कोशिश करता हूँ and here you go यह आपके पास paste हो गया अब मैं क्या करूँगा मैं इस plot पे right side वाले पे click करूँगा इसको थोड़ा सा zoom out कर लेता हूँ click करने के बाद I am going to the build folder यहाँ पे build pane के उपर sorry not folder और cut की बजाए ना मैं यहाँ से column कोई और रखता हूँ मैं यहाँ पे clarity रख देता हूँ ठीक है so जैसे मैंने clarity रखी now you see plot is different और आपके पास उसका automatically उपर से title भी change हो गया ठीक है and अगर मैं color की बजाए यहाँ पे cut रखूँ now you will see के clarity और cut की base पे आपका plot different होगा as compared to average price cut and आपका जो color था so 3 variable जो हमने यहाँ पे use किये यहाँ पे भी 3 किये लेकिन these 3 variables are different and these 3 things make a dashboard ठीक है आप इस तरीके से इनको change कर सकते हैं यानि कि यह वाला आपका plot है and you can बलके इसको मैं control Z करके बिल्कुल same quality के अंदर ले आता हूँ जो हमारे पास पहले था and now you see के हमारे पास यह वाला plot ज्यादा बहतर नजर आ रहा है so you can also change different things about this plot बजाए इसके आप इसको इस तरीके से भी कर सकते है इस तरीके से भी कर सकते है और यहां से अगर आप चाहें stacked भी कर सकते हैं जो हमने पहले भी किया था और आप stacked horizontal भी कर सकते हैं so it's totally up to you अपने किस तरीके से इसको plot को रखना है तो मेरी आपसे request यह है कि आप सोचें कि plot कैसा दिखना चाहिए और उसके बरे में फिर वैसे काम करें तो यह आपके सामने जो चार्ट 100% अगर total है तो उसमें से portion बता रहे हैं और यह वाला stack bar chart आपको simply बताता है कि कहां पे change आ रही है आप देखेंगे कि वो उब्रा हुआ scene होगा वहां से आप यह वाली एक अगर column को देखें यहां पे यह उब्रा हुआ लग रहे है बाकी engraved लग रहे है यानि कि उनमें change नहीं है जहां पे change आएगी यू विल सी अ बिग उभार at that point ठीक है और यहां पे यह वाला ज्यादा मुझे कदरे बहतर लगेगा as compared to the other one and now you can see कि तीन दोनों में variables different है and you can actually see different kind of data set here ठीक है और जैसे आप range change करेंगे you will see कि total में से भी portion जो है आपका वो zoom in, zoom out आप कर सकते है अब अगली चीज़ यह है कि मैं यहां पे click करने के बाद यहां पे filter पे click करता हूँ filter and slicer effect यह हम लगा सकते हैं और हमारे पास यहां पे कोई भी नहीं है कोई filter नहीं है ठीक है और अगर आप चाहें तो इस पूरे के पूरे plot को separate window में भी open कर सकते हैं by clicking here focus mode के थूँ और यह focus mode आगया हमारे पास ठीक है और इस focus mode में आप सिरफ इस plot को देखेंगे and then you can also do one thing आपने यह plot बना लिया इस पे click करें export data आप इस data को export कर सकते हैं show as table कर सकते हैं new calculation कर सकते हैं spotlight कर सकते हैं इसको जैसे मैंने spotlight किया now only this one is in focus और इसके बाद आप चाहें तो इसको sort by access भी कर सकते हैं sort by legend भी कर सकते हैं for example अगर मैं sort by legend करता हूँ you will see कि यहां पे change आ गई है जो best था वो उस तरीके से आ गई है legend की वाइस और बाकि descending order में चलेंगे हैं और अगर आप sort by access करते हैं मैं sort by price भी को कर सकता हूँ something like this ठीक है और मैं अपनी formatting कर सकता हूँ export data भी मैं click करूँगा and then I can export this data मैं इसको CSV file के अंदर export करता हूँ and I can show you this CSV file here let me see कहां गई कहां गई कहां गई कहां गई average price of cut and clarity मैं इसको open करता हूँ and Excel के अंदर यो open करते हैं and you will see कि यह data जो है हमारे पास जो plot के अंदर मुझूद है जो हमने अभी plot किया है we can actually view that data something like this लेंजनाब यह average mean उनका automatically calculate होके आपके पास आ चूक है जो plot के अंदर हमने plot किया है आप उसको यहां पे भी plot कर सकते है and some other data sets के अंदर भी और यहां पे click करने के बाद you can show that as a table और यह वाला table जो है आपको एक बहतरीन look भी दे रहा है कि किस तरीके से आप इन चीज़ों को देख सकते हैं और अगर आप चाहें तो इनको mobile format के अंदर भी देख सकते हैं और अगर आप चाहें तो इनको landscape और दूसरी format के अंदर भी देख सकते हैं and then you can also go back और यह plot आपके सामने कुछ इस तरीके से मुझूद है and this is how you can actually do a lot of things based on your data set और इस data set के थुरू आप बहुत काम कर सकते हैं और यह professional plots आपके सामने कुछ इस तरीके से मुझूद है आप right click करके कुछ भी इस पर कर सकते हैं summarize कर सकते हैं format कर सकते हैं and then you can also do a lot of other things यहां तक आपको clear हो गया होगा अगर आप file पे जाएं इसको save as करके अपने पास save भी कर लिए इस पूरे पूरे project को ताके आपको नज़र आए कि आपका project कहीं पे save है और आप इसको दुबारा बाद में use कर सकते हैं ठीक हो गया अगर आप save as पे click करेंगे you will browse on the device जैसे मैंने यहां पे इसको save किया हुआ pbix इसकी file होती है and I have saved the project here pbix file power bi x file और इसको मैं save करता हूँ and replace करता हूँ क्योंकि यह मेरी अपनी ही file है यह ही वाली और मैं अब अगर power bi ko remove या बंद करूँगा then whenever I open that again तो मेरे पास as a project power bi already saved है so I will not lose anything ठीक है so save करना भी आपको बहुत ज़रूरी है तो यह कुछ professional tips है जो आपको काम आएंगी यहां पर यह project मैंने open कर लिया and then you will see कि मेरा जो project है वो उसी तरीके से मेरे पास आ जाएगा ले जनाब यह project मेरे पास आ चुक है it will take some time based on the PC speed और यह मेरे पास इस तरीके से plots आ जाएगे hopefully आपको इस lecture में बहुत ज़्यादा चीज़ें समझ आएंगे professional plots भी बनाने समझ आएंगे color की theory तो मैंने आपको पहले बता दिया कि colors ऐसे use करें that makes sense आपने legions और बाकी axes को भी maintain करना आ गया होगा आपको labels का पता चल गया होगा x-axis y-axis का पता चल गया होगा and there are many other things which we are going to learn in upcoming lectures data visualization is the key to be a data analyst plus a data scientist अपना ख्यार रखे next lecture में मिलते है like, share and subscribe this channel and video see you in the next one take care Allah office